प्रसाद को हम सभी अपने थरों में बनाते हैं तो इसमें जो है प्रशाद हम करी तरीके से बना सकते हैं इसमें बल्फी बनती है पंजीरी बनती है तो आज हम पंजीरी बनाएगे बहुत है अलग तरीके से हम धनीय की बनाएगे तो आज देखे हैं इसको बनाने के लिए हमें चाहिए है मकाने पिसीवी चीनी बदाम की गिरियां कैस्ट यानि की काचू देशी गी व्रतवला आटा जो कि हम नवरात्रों में यूश करते हैं जीरा पिसवा धन्या और हरी लैचे का पा जाए हम बनाना शुरू करते हैं अपनी पंजीरी पंजीरी बनाने के लिए हमने यह फूल में खाने लिए हैं आप चाहे तो इनको पीस में से इस तरह से काट सकते हैं और ना चाहे तो इसी तरह से डाल सकते हैं मैंने सिर्फ आपको काट कर दिखाया है मैं काटूंगे नही खीर इसान मज़ेर है मुए पतीन फिस्ट में मिख सब्सक्राइब प्रेट बंढ गीशित सब्सक्राइब यह अब यह क्यों नर्ट वी आप पर चृए आप आप बजार में मार्केट में इसली नवरात्रों के बाद भी मिलता रहता है आज कल भी आप जाएं जनम अश्टमी के दनों में आपको ये बड़ी आसानी से में जाए तो हम बनाना चुरू करते हैं अपर साथ अपना कड़ाई को गरम कर लिया है इसमें हम अपना डालें थोड़ा सा देसी घी इस ताह से आधा डाल देंगे पहले हमने 1 कड़ोरी भर कर लिया है इसमें हम ये मखाने डाल लेंगे इसमें हमने हलका ब्राउन कर ले रहा है मिखाने से बहुत थेश्यार रहे खूर्भी procedure सबस्सक्तेश दो बहुत ही ऐता है प्रचर दॉकρο हमें लागता है िसदियों बहुत इसपया निम्हार करने है इस तरह से हमने इसको गोर्डन रॉम कर लेना है बहुत जल्दी हो जाते हैं इसलिए हम ध्यान दखिए कि इसको लगातार रहते हैं आप देख सकते हैं कि इतनी जल्दी इसका कलर चेंज हो गया है आप चाहें तो गैस को हलका कर सकते हैं हल्की गैस पर बूल लें आटा हम जर्माष्टमी के प्रशाद के लिए यूज करते हैं यह जो नवरात्रों में मिलता है यह कई बार बजार में अगर आपको ना मिले इन दिनों में वैसे तो मिली जाता है अगर नहीं मिलता तो मैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्ट में अपना लिंक दाल दूंगी आप आय कर सकते हैं वहाँ से तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको अगर चेंज हो गया है तो ना सस्कोर कर लेंगी गोर्डन रों इसमें आप जो ड्राइफुट चाहें डाल सकते हैं राप को झोर्डन मैंने बदां की किरियां और काजू के लिए हैं आप चाहें तो काजू अब इसके अंदर आप देख सकते हैं, देशी घी पड़ा हुआ है, इसी में हम डाल देंगे अपने बदाम के गिरिये, को इलाएंगे और काजोगे इसको भी हर्का color change होने तक करेंगे अब लगातार इसी करण से अमने हम यह लाना है आप चाहें तो इसमें खर्बूजी की गिरियां में डाल सकते हैं यह प्रसाद आप जनब उस्तमें में तो बनाएं जरूर आगे पीछे भी आप जब चाहें इसको बनाकर डिपे में डाल कर रख दें और जब मीठा खाने का मन करें तो आप इसको खा सकते हैं आप देख सकते हैं कलर चेंज हो गया है कार्जू भी हमारी गोर्ण दिखने लगे हैं एक मेलकस दोबर कर लेते हैं निकाल लेते हैं अलसको मखाने वले बोल में ही अमने इसको डाल लिया है अभी भी घी आप देख सकते हैं इसमें पड़ा हुआ है इसमें डाल लेंगे अपना आधा चमच जीरा आधा चमच धनिया पाउडर और यह आटा जो है एक क्रेटोरियम डाल लेंगे अच्छा से मेलकस देंगे अभी ख़ी इसमें डाल लेंगे एक चमच हमने डाला है इसमें अभी बात में जुरूत लेगों कि तो हम अभी आप इसमें एक चमच ही डालेंगे इसी तरह से हमने इसको बूल लेना है हमें और खीट आलने के इसमें जूरूत नहीं है आप ज्यादा पसंद करते हैं तो आदा समर्च इसमें और डाल लें गैस को तेज कर लेते हैं इसको थोड़ा बूल लेंगे फिर गैस कर देंगे आप जाहे तो इसमें पौदर थोड़ा डाल सकते हैं हमने बिलकुल इसको पी्स लेना है कई लोग भी साबुद कर भूणकर पीष लेते हैं हमने इसको जो है पीसने के बाद गीर में डालकर भूना है मुझे दादा धनिया प्रसंद नहीं है इसकर मैंने थोड़ा ही डाला है आप चाहें तो इसमें एक दो चम्मज डाल सकते हैं गयास को हलका कर दिया कहीं जगह जो धनिया का प्रसाद बनता है खाली धनिया में ही बनाते हैं अगर आटा नहीं डालते हैं वीच में अगर आपको थोड़ा स्वाद भी लेना है और पसाद भी खाना है तो आप तनिया की कौंटिटी को घटा सकते हैं अगर आटा जिरू डालें इससे टेस्ट भी आटा आटा अब देख सकते हैं कलर इसका चेंज हो गया आटे का थोड़ा साम इसको ब्राउन करेंगे ताकि अच्छे से किस्पी हो जाए जब हम इसमें चीनी डालेंगे पीसी होई तब इसका अगर बॉइट हो जाएगा इसल इसमें अपना एक पिंच जो हमने हरी इलाइचे का पाउडर बिला है वो टाल देख सकते हैं अब देख सकते हैं कलर चेंज हो गया है या इसको एक आदा मिनिट तेस्ट कर देंगे तेज गया आदा मिनिट के लिए बूलाइचे को बन कर देंगे और इसको फिर भी हिलाते रहेंगे तुकि अभी कडाई जो है खूब तेज गरम है आप देख सकते हैं दुआ निकल रहा है इसको हम हिलाते रहेंगे अंजीरी हमारी बहुत तेज गरम है इसको हम डालेंगे अपना चीनी आज पाउडर बनाया है अमने ज्यादा प्रसंद करते हैं आप ज्यादा डाल सकते हैं अजैए निकल शमच झाले हैं शीनी आप डाल दी है प्रसाद थे तकीन बनका तयार है इसमें राइपड़ गाने लाइब दिता हैं अप्र तुलसी नहीं तब तक बोग लगाएंगे तब दोगाने पैले तुलसी का पता रखेंगे और इसको भोग लगाएंगे तुलसी अ जब तक हम तुल्ची कोई भी खाने की चीज में डालें तब तक भगवान इसको भोग नहीं लगाते हैं इसके तुल्ची का पत्ता पर जरूर रखे और इसको भोग लगाएं प्रसाद का स्वाद आपका डबल ट्रिपल हो जाएगा अप इसे मेरी रेसिपी से जरूर बना कर देखें और अगर आपको पसंद आए तो आप लाइक करिए शेयर करिए कॉमेंट करिए और मेरा चैनल स्ब्सक्राइब करना न भूलें धन्यवाद